दौसा में तीन साल पहले बिहार से अपहरण हुई नाबालिका को अविवाहित दो बच्चों की माँ के रूप में किया दस्तयाब। बिहार के थाना जहानाबाद तानसेन अंतर्गत जून 2018 में नाबालिग का अपहरण के दर्ज मामले में दौसा सदर पुलिस के सहयोग से दौसा के पास एक गाँव से बिहार पुलिस ने तीन साल बाद दो बच्चों के साथ बरामद किया है। बिहार पुलिस से आए अधिकारी ने बताया कि 2018 में थाना जहानाबाद तानसेन अंतर्गत नाबालिग के अपहरण का मामला दर्ज था। उसके बाद मोबाइल टावर की ट्रेस लोकेशन से उसका लोकेशन दौसा में मिला, जिसके आधार पर दौसा पुलिस के सहयोग से तीन साल बाद अपहरण की गई नाबालिग लड़की को उसके दो बच्चों के साथ सदर थाना इलाके के एक गाँव से दस्तयाब करने में सफलता हासिल की है। लड़की के भाई लाल बाबू ने बताया कि जून 2018 में मेरी बहन का तीन लड़कों ने अपहरण कर बेच दिया गया था, जिसे कभी नोएडा तो कभी कलपट्टी और अब दौसा में बेचा गया और उसे अविवाहित के दो बच्चे भी हो गए। और इस दरमियान मेरी बहन के साथ बदसलूकी और प्रताड़ित किया गया है, जिसे तीन साल बाद बिहार पुलिस ने दौसा सदर पुलिस के सहयोग से बरामद किया है। लाल बाबू ने बताया कि चौहत्तर वर्षीय उसके पिता एक पैर कटा हुआ है, अंतिम सांस गिन रहे हैं और जीवन मृत्यु से लड़ रहे हैं। इनकी इच्छा है उनकी लापता बेटी एक बार उससे मिलने, जिसके चलते अंतिम इच्छा पूरा करने के लिए भाई ने कभी नोएडा तो कभी कलपट्टी और अब दौसा में जाकर मालूम करने पर अपनी बहन को तीन साल बाद बरामद करने आँखें भराई। लापता लड़की के भाई का कहना है कि पूर्व एसपी मनीष अग्रवाल ने इस मामले को लेकर बिल्कुल भी कोऑपरेट नहीं किया, बल्कि कई आरोप लगा दिए। यदि एसपी मनीष कुमार ने सहयोग किया होता तो कब की मेरी बहन पहले ही बरामद हो सकती थी, लेकिन बाद में आए एसपी ने उनकी मदद से उनकी तीन साल पहले अपहरण हुई बहन बरामद करने में सफलता प्राप्त हुई।
क्या है पूरा मामला ये
ये 2018 में एक मतलब नाबालिग लड़की के अपहरण का मामला था, जिसमें हमारे जहानाबाद थाना कांड संख्या चार सौ बिरासी अठारह है, जो कि दर्ज किया गया था। और उसी अपहर्ता को है जो कि बरामदगी हेतु तो यहाँ आए थे और यही है जो कि दौसा थाना अंतर्गत ही है जो कि बरामद हुआ है अपहर्ता का।
तो किस हालात में लड़की मिली है?
लड़की है अभी हाँ बच्चे हैं उसके एक हाँ।
तो क्या यहाँ अपहरण करके लाई गई थी या शादी हो गई है?
और हम लोग बरामद हुआ। अभी ये तो अनुसंधान का विषय अभी इस पर हम लोग जाँच कर रहे हैं, अनुसंधान कर रहे हैं।
सर किस क्लू से यहाँ तक आए आप?
मोबाइल।
मोबाइल।
मौ टावर लोकेशन के आधार पर हम लोग आए हैं।
वो लड़की ने फ़ोन किया था या ट्रेस हुई है?
ट्रेस हुई है गुप्त सूचना के आधार पर सहयोग <clears throat> Rajasthan पुलिस के सहयोग से।
ठीक है सर। सर कहाँ कोई लोकेशन ट्रेस हुई है कि इससे पहले कहाँ थी कितने जगह?
ये अभी तक तो पता नहीं चला, आगे हम लोग जांच कर रहे हैं इस संबंध में, जो भी मामला प्रकाश में आएगा उस पर कार्रवाई किया जाए।
अच्छा।
जी।
सिस्ट मेरी सिस्टर 2000 जून 2018 से लापता थी।
क्या?
मैं किडनैपिंग का केस लोकल जहानाबाद टाउन थाना बिहार में किया था। आज तक मेरी सिस्टर का कोई नुक्स पता नहीं चला। पता चला नहीं या लिया नहीं गया। जो तीन लड़के के ऊपर आरोप मैं बोल रहा था, उसको रिमांड पर क्यों नहीं लिया गया, क्यों नहीं उससे पूछताछ कड़ाई कड़ाई से हुआ, मुझे पता नहीं। मेरी सिस्टर को किडनैप करके बेच दिया गया। आज तीन साल हो गया, कभी नोएडा, कभी कटपटी, अब जाके यहाँ राजस्थान दौसा में एक छोटा सा गांव है, वहाँ गुजर के हाथ में बेच दिया गया। सर आज तीन साल के बाद मुझे जाके मेरी सिस्टर मिली है, अनमैरिड दो बच्चे के साथ।
सिस्टर से आपकी बात हुई किन हालातों में वो रह रही थी?
सिस्टर से बात हुआ सर, सर उसको प्रताड़ित किया जा रहा है। आप शरीर पहले का फोटो में दिखाऊंगा, अभी लाइव में देख सकते हैं उसको क्या हालात है, किस ज़िंदगी से गुजर रही है। और मुझे, मैं पूरे जनता से, सब सारे से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि एक बहन का न्याय मिलना चाहिए, एक बेटी का न्याय मिलना चाहिए, जिसका फादर 74 इयर्स में पैर कटा हुआ हॉस्पिटल में एक महीने से एडमिट है। वो अपनी बेटी के आशा भी देख रहे हैं कि लास्ट स्टेज पे हैं, तभी बेटी का आशा देख रहे हैं कि मेरी बेटी मिलेगी।
सही सहयोग कैसे मिला आप जब यहाँ पे आए प्रशासन का कैसे?
सहयोग सहयोग मिला, नंबर ट्रेस में डाला हुआ था और मेरा आईओ जो फर्स्ट में और जो एसपी साहब भी चेंज हो चुके हैं, मिस्टर मनीष कुमार, कोऑपरेट मेरे साथ तो नहीं किए सर। यदि कोऑपरेट करते तो मेरी बहन कब का ही रिकवर हो जाती। वो बोले अपने से लव मैरिज करके भाग गई, अपने से मन से गई, अपने बहुत तरह के सर बयान आया। यदि भागना ही होता तो इधर क्यों आती?
तो दौसा पुलिस से आपको अच्छा कोऑपरेट मिला है।
सर दौसा पुलिस से मुझे अच्छा कोऑपरेट, प्रशासन से सर मैं प्रशासन पे अपेक्षा करता हूँ और मैं बहुत गर्व कर रहा हूँ सर ये दौसा पुलिस पे, जो मेरे साथ इतना अच्छा कोऑपरेट कोऑपरेट किया सर।
आपकी सिस्टर से बात हुई कि क्या क्या बताया, किस तरीके से उनको परेशान किया गया कुछ बात हुई?
हाँ सिस्टर से सर आप खुद समझ सकते हो सर, बिना मैरिज के दो बच्चे, आप खुद सोच सकते हो सर। ये क्वेश्चन आप मेरे से पूछ पूछ क्यों रहे हो?
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम लाल बाबू है सर, बिहार का रहने वाला हूँ सर।